आप सबको जय मसीह की। परमेश्वर का धन्यवाद करते हैं आज की सुंदर शाम के लिए और मैं आशा करती हूँ कि आप खुश हैं और आनंदित हैं और इस फरवरी मंथ के लास्ट दिन में हम लोग शाम की प्रार्थना में शामिल हैं। सच में परमेश्वर का धन्यवाद हो इस समय के लिए। आइए मिलकर हम गवाही को सुनेंगे और उसके बाद वचन और प्रार्थना में जाएँगे। आप हमारे साथ में बने रहें।
आप सबको जय मसीह की। ब्रदर्स पीके, सिस्टर अमृता और आपके तमाम prayer वॉरियर्स को भी जय मसीह की। मेरा नाम जैस्मीन है और हम फीजी से बोल रहे हैं। और परमेश्वर ने हमारे जीवन में, हमारे परिवार के जीवन में, दोस्तों के जीवन में बहुत बड़े-बड़े कार्य किए हैं। लोगों को शुगर की बीमारी से आज़ादी मिली है, बड़ी-बड़ी प्रॉब्लम से आज़ादी मिली है। यहाँ तक कि एक व्यक्ति जो जेल में था पिछले 20 सालों से, परमेश्वर ने आपकी प्रार्थना के जरिए उन्हें 20 सालों बाद जेल से रिहाई दी है। और जब भी हम आपके WhatsApp नंबर पर prayer रिक्वेस्ट भेजते हैं तो उधर से जो वॉइस मैसेज आता है prayer के तौर पर, उसे हम रिसीव करते हैं। और जब जब हम आपके prayer सेंटर पर कॉल करते हैं, prayer टावर पर, आपके prayer वॉरियर्स इतनी मोहब्बत से हमारी बातें सुनते हैं, समस्याएं सुनते हैं और हमारे लिए प्रार्थना करते हैं। इसके लिए हम दिल से आपका धन्यवाद देना चाहेंगे। परमेश्वर ने बहुत बड़े-बड़े कार्य किए हैं हमके हमारे जीवन में। परमेश्वर की कृपा आप पर ऐसे ही बनी रहे और दिल से धन्यवाद देते हैं हम सब के लिए हमेशा प्रार्थना करने के लिए। जय मसीह की।
हमारे channel Hindi Bible message and prayer centre को सब्सक्राइब करें। हम आपके लिए प्रार्थना करेंगे। धन्यवाद।
Praise the Lord. दोस्तों, हम आपका स्वागत करते हैं आज rat ki prarthna में। और आज मैं आपसे बात करना चाहता हूं कि हम में से बहुत से भाई बहन हैं जो कहते हैं कि दुष्ट उनके जीवन में काम कर रहा है, दुष्ट उनके जीवन में रुकावटें बाधाओं को लेकर के आया है, दुष्ट उनके जीवन में बीमारियों को लेकर के आया है। तो आज शाम में मैं आपको उत्साहित करूंगा कि कैसे आप उस दुष्ट को अपने जीवन से, अपने परिवार से भगा सकते हैं। यदि आपको ऐसा लगता है कि आपके जीवन में, आपके परिवार में, आपके घर में दुष्ट काम कर रहा है, तो आपको ये करना है। और जब आप इस प्रकार से करेंगे परमेश्वर के वचन के अनुसार, तो वो दुष्ट आपके परिवार को छोड़कर, आपके जीवन को छोड़कर चला जाएगा। क्या करना है आपको? एक बार कुछ इस प्रकार से हुआ कि एक व्यक्ति यीशु मसीह के चेलों के पास अपने बेटे को लेकर के आया और उस बेटे के अंदर दुष्ट आत्मा समाई हुई थी, परंतु चेले उसे निकाल न सके। तब यीशु मसीह वहां पर आते हैं और यीशु मसीह उनसे पूछते हैं कि क्या हुआ। तब वो व्यक्ति अपने बेटे को यीशु के पास ले जाता है और कहता है जिसमें दुष्ट आत्मा है, गूंगी दुष्ट आत्मा है, जहां इसको पकड़ती है वहीं पटक देती है, इसके मुंह से फेन निकलता है।
और इसे बड़ी तकलीफ वो दुष्ट आत्मा देती है। वो इसे घात करना चाहती है, वो इसे नष्ट करना चाहती है। और तब यीशु मसीह ने उस दुष्ट आत्मा से कुछ इस प्रकार से कहा, यदि आप मेरे साथ में निकाल लेंगे मरकुस रचित सुसमाचार उसका 9 अध्याय 25 पद, तो वहां पर कुछ इस प्रकार से लिखा है।
जब यीशु ने देखा कि लोग दौड़कर भीड़ लगा रहे हैं तो उसने अशुद्ध आत्मा को यह कहकर डांटा, हे गूँगी और बहरी आत्मा, मैं तुझे आज्ञा देता हूँ, उसमें से निकल आ और फिर उसमें प्रवेश न करना। आमीन।
दोस्तों, यहां पर परमेश्वर का वचन कहता है कि यीशु मसीह ने उस दुष्ट आत्मा को डांटा। यीशु मसीह ने उस दुष्ट आत्मा को डांटा। यही आपको करना है, उस दुष्ट आत्मा को आपको डांटना है। क्या डांटना है? कि उसमें से निकल जा। आपको उस दुष्ट आत्मा से कहना होगा कि हमारे परिवार को छोड़कर चली जा, हमारे घर को छोड़कर चली जा। और यदि किसी व्यक्ति के अंदर दुष्ट आत्मा है जो उस व्यक्ति के अंदर कार्य कर रही है, तो आपको उसे डांटना होगा, कहना होगा कि उसमें से निकल जा। और जब आप इस प्रकार से करेंगे तो वो दुष्ट आत्मा आपका कहना मानेगी। आगे प्रभु यीशु मसीह ने कहा कि फिर से इसमें मत आना, तो यहां से चले जा और फिर से इसमें मत आना। इसी प्रकार से आपको भी यही परमेश्वर का वचन रिपीट करना है किसी भी दुष्ट आत्मा से। यदि कोई व्यक्ति दुष्ट आत्मा ग्रस्त है तो आप इस वचन को उसके लिए कह दें कि उसमें से निकल जा और फिर उसमें मत आना, यीशु नासरी के नाम से। वो दुष्ट आत्मा उसमें से निकल जाएगी और फिर कभी वापस नहीं आएगी। आपको ये प्रैक्टिकल करना है अपने जीवन में। यदि आपको लगता है कि आपके परिवार में वो दुष्ट काम कर रहा है तो आपको फिर इसी प्रकार से करना है। उस दुष्ट को जो आपको दिख नहीं रहा, उसको आपको विश्वास से यह आज्ञा देनी है कि मेरे घर परिवार को छोड़कर चली जा। और जब आप उसे आज्ञा देंगे तो वो आपके जीवन से चला जाएगा, भाग जाएगा। यहां पर हम देखते हैं जब प्रभु यीशु मसीह ने उसे आज्ञा दी तो वो दुष्ट उसको, उस लड़के को छोड़कर चला गया और वो लड़का उसके बाद बिल्कुल स्वस्थ हो गया। तो प्रभु यीशु मसीह ने आपको दुष्ट आत्माओं पर, शत्रु की सामर्थ्य पर अधिकार दिया है। आपको अपने अधिकार को इस्तेमाल करना है। आपको कहना है कि यीशु नासरी के नाम से इसमें से निकल जा। और जब आप आज्ञा देंगे तो वो दुष्ट आत्मा उस व्यक्ति को छोड़कर चली जाएगी। आपको उसे आज्ञा देनी है, आपको उसे डांटना है, उससे कहना है कि इसमें से निकल जा और दोबारा मत आना। वो दुष्ट आत्माएं आपकी आज्ञा को मानेंगे क्योंकि आप परमेश्वर के बेटे हैं, परमेश्वर के स्वरूप और समानता में बनाए गए हैं, आप उसके द्वारा चुने गए हैं, आप उसके द्वारा नियुक्त किए गए हैं, आप परमेश्वर के प्रतिनिधि हैं, आप उसके राजदूत हैं। तो इसलिए अपने अधिकार को इस्तेमाल करें, निश्चय वो दुष्ट आपके सामने टिक नहीं पाएगा। इसलिए बाइबल कहती है कि दुष्ट का सामना करो तो तुम्हारे सामने से भाग जाएगा। आपको उसका सामना करना है। कैसे? परमेश्वर के वचन के द्वारा। आपको उससे डांटना है अपने अधिकार को इस्तेमाल करते हुए। सो दोस्तों, मैं आशा करता हूं कि आप समझ गए होंगे कि आपको क्या करना है, और निश्चय जब आप इस प्रकार करेंगे तो आपके जीवन में कार्य होगा। सो प्रभु आपको इस वचन के द्वारा बहुतायत से आशीष दे। आमीन। दोस्तों, यदि आप हमारे शॉर्ट्स वीडियो देखना चाहते हैं, छोटे-छोटे वीडियो देखना चाहते हैं, तो ये हमारा एक नया चैनल है pk masih शॉर्ट्स। आप जरूर से इस चैनल पर जाएं और हमारे शॉर्ट्स वीडियो देखें, अपने WhatsApp स्टेटस लगाएं, अपने Instagram में, फेसबुक में शेयर करें और जरूर से इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें ताकि परमेश्वर का राज्य यूं ही बढ़ता चला जाए। सो प्रभु आपको आशीष।
इन परमेश्वर के वचनों को अपने घर पर लगा लें और दिन रात इन पर मनन करें तो परमेश्वर आपको आशीषित करेंगे। यदि आप इन वचनों को फ्रेम में चाहते हैं तो इस नंबर पर कांटेक्ट करें eight zero seven seven zero zero seven six nine five. धन्यवाद।
मैं आशा करती हूँ प्रभु के इस सामर्थ्य वचन से आपने आशीष पाई, आपने सामर्थ पाई है और ये परमेश्वर का वचन आपके जीवन में कार्य करेगा। सो आइए मिलकर प्रार्थना करें। धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद करते हैं प्यारे पिता, हम आपका आदर और सम्मान, आपकी तारीफ, आपके जय जयकार करते हैं क्योंकि आप इसके योग्य हैं। पिता, आप योग्य हैं इन सारी महिमा, आदर और सम्मान के। धन्यवाद कि आप स्वर्ग में अपने सिंहासन पर विराजमान हैं और प्रभु हम सब जो तेरे बेटे बेटी हैं, जिन्हें तूने अपने लहू से धोकर शुद्ध और पवित्र किया, जितनों ने प्रभु तुझ पर विश्वास किया परमेश्वर प्रभु, उन्हें तूने अपनी संतान होने का अधिकार दिया। और धन्यवाद वो लोग हम हैं पिता जिन्हें तूने अपनी संतान बनाया और हम सबको तूने चुना और बनाया है परमेश्वर। मैं धन्यवाद करती हूँ, ये हमारे जीवन का सौभाग्य है पिता कि हमने आपको पाया है परमेश्वर। अपने जीवन में प्रभु यीशु हमने आपको पाकर अपने जीवन में प्रभु बहुत सारी आशीषों को और बहुत सारे अद्भुत कार्यों को देखा है खुदा। धन्यवाद परमेश्वर। इसीलिए प्रभु हम सब हियाव के साथ प्रभु उस अनुग्रह के सिंहासन के समीप आते हैं खुदावंद। आज हमारे साथ जितने भी भाई बहन, बच्चे, नौजवान, बुजुर्ग लोग शामिल हैं इस प्रार्थना में प्रभु, जब उन्होंने बड़े ध्यान से आपके वचन को सुना प्रभु, बहुत ही अलर्टनेस के साथ में प्रभु इस समय वो प्रार्थना में बैठे प्रभु, उनका ध्यान सिर्फ तेरी ओर है प्रभु जी, उनका मन एकाग्र है प्रभु तेरी ओर। प्रभु यदि कोई भी विचार, कोई भी ऐसी बात प्रभु जो उन्हें प्रार्थना से डाइवर्ट कर रही है पिता, उनके ध्यान को भटका रही है प्रभु, इसी वक्त यीशु के नाम से भटकाने वाली बातों को कैंसिल करते हैं, नष्ट करते हैं in the name of Jesus. प्यारे यीशु, हम आपका धन्यवाद करते हैं कि आप हमारे पिता हैं, आप हमारे प्रभु हैं, आप हमारे दोस्त, हमारे हमसफर हैं प्रभु। मैं तेरा धन्यवाद करती हूँ। और आज जितने लोग प्रभु इस प्रार्थना में शामिल है खुदा, उनकी बहुत सारी परिस्थितियां हैं, उनके परिवार की, उनके बच्चों की, उनकी पर्सनल लाइफ की, या फिर बहुत से लोगों के लिए वो प्रार्थना विनती लेकर बैठे हैं और बहुत से सवाल, बहुत से ऐसे बात उनके मन में चल रही है प्रभु, जिसका जवाब वो आपसे चाहते हैं खुदा। तो आज प्रार्थना है कि आज आप उनसे बातचीत करें प्रभु, आज आप उनकी सुने, क्योंकि आप प्रार्थनाओं को सुनकर उसका उत्तर देते हैं। तेरा वचन कहता है कि तेरे कान धर्मी जन की प्रार्थना की ओर लगे रहते हैं। मेरे यीशु, मैं आपका हृदय से धन्यवाद करती हूँ। आज जितने लोग तुझे पुकार रहे हैं, आज जितने लोग तुझसे प्रार्थना कर रहे हैं मेरे पिता, आपके कान उनकी ओर लगे हैं। आप कभी भी अनसुना नहीं करते खुदावंद, आप कभी अपने मुंह को नहीं मोड़ते पिता, आप हमेशा अपने लोगों पर अपनी दृष्टि को बनाए रखते हैं पिता। आप आजकल युगानुयुग एक समान हैं, आप कभी सोते नहीं, कभी ऊँघते नहीं पिता। आपके पास हमारे लिए समय है पिता परमेश्वर। हम आपका धन्यवाद करते हैं प्रभु जी। जब हम मनुष्य के पास जाते हैं प्रभु तो वो इस बात को कहने पाता है कि मेरे पास समय नहीं है, परंतु पिता हम धन्यवाद देते हैं कि तेरे पास हमारे लिए समय है। हर समय प्रभु जब हम तेरे सम्मुख आते हैं तो प्रभु तू हमारे लिए वहां पर उपलब्ध होता है खुदा। यीशु मसीह आज तू अपने बेटे बेटियों के लिए उनके साथ में उपलब्ध है प्रभु। तेरी प्रेजेंस के लिए धन्यवाद, तेरे अलौकिक पवित्र आत्मा के लिए धन्यवाद, उस सत्य के आत्मा के लिए धन्यवाद जिसे तूने हमारे जीवनों में दिया है पिता। मैं धन्यवाद करती हूँ यीशु, आज जितने लोग इस प्रार्थना को सुन रहे खुदा, उनके जीवन में तेरे कार्य हो, उनसे बातचीत कर, उनके प्रॉब्लम्स को दूर कर पिता। आज एक एक के मन प्रभु यीशु के नाम से चंगे हो जाएं खुदा। इनके मन में, इनके विचारों में प्रभु जो भी परेशानियां हैं, जो भी प्रॉब्लम्स चल रही है प्रभु, आज उसका सोल्यूशन इसी समय होने पाए पिता। बहुत से भारीपन लेकर प्रभु अभी बैठे हैं खुदावंद, उनको प्रभु बहुत ज्यादा बर्डन, प्रभु बहुत भारीपन अपने शरीर में महसूस हो रहा है। यीशु के नाम से फ्री हो जाओ इसी वक्त, यीशु के नाम से सारे बर्डन्स दूर हो जाएं in the name of Jesus. प्रभु ये अपने आप को हल्का महसूस करने पाए पिता। पवित्र आत्मा इन्हें स्पर्श करें, होली स्पिरिट ने जुम्बिश करें। हर एक जन जो इस समय प्रार्थना कर रहे हैं अपने परिवार के लिए, उनके परिवार में शांति आए, उनके परिवार में आनंद आए, मेल मिलाप आए प्रभु। पारिवारिक लोग प्रभु यीशु के नाम से आज से बदलने लगे पिता। जिनके जीवनों के लिए आज ये प्रार्थना कर रहे हैं प्रभु, उनके लाइफ में एक बड़ी बेदारी आए पिता। हाँ होने दीजिए प्रभु जी, यदि किसी के बीमारी के लिए प्रार्थना करें खुदावंद, इसी वक्त वो चंगे हो जाए, वो सामर्थ्य प्रभु इसी समय सर से लेकर पैरों तक बहने लगे खुदा। धन्यवाद परमेश्वर प्रभु तेरे वचन के लिए। परमेश्वर प्रभु सच में तूने इस शाम में प्रभु अपने लोगों से वचन से बातचीत किया है खुदावंद। एक एक को तूने अपने वचन की सामर्थ्य से भरा है पिता, और ये वो लोग हैं प्रभु बड़े ध्यान से तेरे वचन को रिसीव किया है और इस वचन के ऊपर आज वो निर्भर हो चुके हैं खुदावंद। सच में प्रभु जिस प्रकार प्रभु तूने प्रभु उस अशुद्ध आत्मा को जो गूंगी और बहरी उस लड़के को परेशान कर रही थी प्रभु, तूने उसे आज्ञा दिया, तूने उसे डांटा और उसे दोबारा उसके शरीर में आने की आज्ञा नहीं दी। उसी प्रकार प्रभु आज बहुत से भाई बहन प्रभु जो दुष्ट आत्माओं से ग्रसित है प्रभु, दुष्ट आत्माओं के कार्य उनके जीवनों में है प्रभु, हम यीशु के नाम से उन अनक्लीन स्पिरिट्स को रिब्यूक करते हैं in the name of Jesus. I command unclean spirit in the name of Jesus, get out in the name of Jesus Christ. I rebuke you in the name of Jesus. हर एक अशुद्ध आत्मा को यीशु के नाम से इन भाई बहनों के जीवन से डांटते हैं और कहते हैं दूर हो यीशु के नाम से, और दोबारा इनके जीवनों में, इनके परिवार, इनके बच्चों के जीवन में प्रवेश ना करना। हम तुझे नष्ट करते हैं यीशु के नाम से, हम तुझे यीशु के नाम से अथाह कुंड में जाने की आज्ञा देते हैं, निकल जाओ यीशु के नाम से। दुष्ट आत्मा इन्हें छोड़कर जाओ यीशु नासरी के नाम से, इसी वक्त निकलो यीशु नासरी के नाम से। प्रभु जो पागल करने वाली दुष्ट आत्माएं हैं, प्रभु यीशु मसीह माइंड को खराब करने वाली दुष्ट आत्माएं हैं, निकल जाओ यीशु के नाम से, इसी वक्त इनके शरीर से निकल जाओ और दोबारा इनमें प्रवेश न करना। प्यारे परमेश्वर धन्यवाद, इनके परिवारों से दुष्ट आत्माएं निकल जाए in the name of Jesus. प्रभु इनके घर में, इनके चारों ओर प्रभु तू इनकी आग सी सहरपना है परमेश्वर पिता। कोई भी दुष्ट इनके परिवार में, इनके जीवन में, इनके बच्चों की लाइफ में एंटर न करने पाए। प्रभु यीशु के नाम से हम उसकी एंट्री को ब्लॉक करते हैं in the name of Jesus Christ. Thank you Father. धन्यवाद परमेश्वर पिता, आपने दुष्ट आत्माओं से इस समय लोगों को आजाद किया पिता। प्रभु धन्यवाद, धन्यवाद करते प्रभु। हर एक दुष्ट आत्मा, हर एक अशुद्ध आत्मा प्रभु इनके जीवन से निकल कर चली जाए। Thank you father. आज जितने भी भाई बहन प्रभु डिप्रेशन में है, बहुत ज्यादा डिप्रेस अपने जीवन से है प्रभु, प्रभु वो कुछ भी अपने जीवन में सोचने समझने की शक्ति प्रभु उनकी खत्म होती चली जा रही है, यीशु के नाम से वो डिप्रेशन उनके जीवन को छोड़कर चला जाए। सोचने समझने की समझ यीशु के नाम से दूर होने पाए पिता। और प्रभु ये इन्हें आप अपनी समझ, अपनी बुद्धि, अपना ज्ञान दे पिता, और प्रभु तेरा पवित्र आत्मा इन्हें फिर से रिकवर करे पिता। Thank you Lord Jesus. हर प्रकार के नेगेटिव ख्याल प्रभु यीशु के नाम से चले जाए प्रभु। इनके परिवार से हर प्रकार की प्रॉब्लम निकल कर चली जाए प्रभु। जो बच्चे आज गलत रास्तों में है पिता, जो अपने माता पिता का कहना नहीं मान रहे प्रभु, आज प्रभु बहुत से जाल और बहुत से ट्रैप में, बहुत से एडिक्शंस में फंसे हैं खुदा यीशु मसीह, उनके बाहर निकलने के लिए प्रभु हम आपसे प्रार्थना करते हैं यीशु के नाम से वो एडिक्शन से बाहर निकले, दुष्ट आत्माओं से बाहर निकलने पाए पिता। यीशु के नाम से उनकी सारी परिस्थितियां चेंज होने पाए पिता। उनके लाइफ को चेंज करे प्रभु, उनके लाइफ को सेट करे परमेश्वर पिता। आप उन्हें तराशे बनाए और बिल्कुल सही करे खुदा। धन्यवाद, आपके लिए कुछ भी इम्पॉसिबल नहीं है पिता। Thank you father Lord. प्रार्थना करते प्रभु यीशु मसीह, जितने लोग अपने एग्जाम के लिए, अपने हायर पोस्ट के लिए, प्रमोशन के लिए, ट्रांसफर के लिए प्लान कर रहे, खुदा उनकी सुधि ले, उनके जीवन में कार्य करें। बहुत से लोग अपने फाइल प्रोसेस के लिए, अपने सैलरी के लिए, अपने पेंशन के लिए प्रभु जी जो कागज उन्होंने लगाए हैं प्रभु अभी तक वो कंप्लीट नहीं हो पाया है, यीशु के नाम से वो कंप्लीट होने पाए। प्यारे परमेश्वर प्रभु जो शारीरिक रूप से दुर्बल है, कमजोर है, बीमार है पिता, प्रभु चल फिर नहीं पाते, काफी लंबे समय बिस्तरों में पड़े हैं, प्रभु तेरा वचन कहता है कि तुम बीमारों के लिए प्रार्थना करोगे तो वह चंगे हो जाएंगे। प्यारे यीशु तेरी सामर्थ, वो चंगाई का सामर्थ प्रभु इनके शरीर में बहने लगे। तेरा वचन कहता है कि मैं तुम्हारे सारे रोगों को दूर करूंगा। इसी वक्त वो सारे रोग जो इनके शरीरों में है, इनके बच्चों के शरीर में, इनके घर परिवार के लोगों के शरीरों में है प्रभु यीशु के नाम से उन बीमारियों से कहते हैं नष्ट हो यीशु के नाम से। हर एक बीमारी जो बालों से लेकर सर से लेकर हड्डियों में, नसों में, मांसपेशियों में, अंदरूनी अंगों में जो बीमारियां हैं उन्हें हम नष्ट होने की आज्ञा देते हैं in the name of Jesus. प्रभु धन्यवाद, आपने छुआ और चंगा किया, आपने लोगों को शिफा दिया है परमेश्वर। इसी समय वो रिसीव कर पा रहे हैं प्रभु उन सारी चंगाई को पिता परमेश्वर। धन्यवाद, इस पूरे महीने में पिता एक एक पल एक एक क्षण में प्रभु तूने संभाला अपने लोगों को, उनकी सहायता किया, उनकी मदद किया प्रभु यीशु मसीह। और प्रभु धन्यवाद कि पूरे महीने संगति में बना के रखा खुदा, धन्यवाद करते हैं। हर एक जन को तेरे नाम से आशीष देते हैं प्रभु। जब आज ये सोते हैं निश्चिंत होकर सोने पाए पिता, कल का दिन तेरे साथ में देखे प्रभु। जब हम नए महीने में कल प्रवेश करने जाते हैं तो प्रभु हर एक जन पर तेरी आशीष सदा सर्वदा के लिए बनी रहे। धन्यवाद करते प्रभु, तूने प्रार्थना सुना, उत्तर हाँ आमीन में दिया। जिन्होंने आपके राज्य में बोया है, जो हमारे साथ सेवा कार्यों में शामिल होते हैं और जो सेवकाई कर रहे हैं प्रभु, सबको नामो नाम आशीष दे, बढ़ाए, फलवंत करे और ये दुनिया की छोर तक गवाह ठहरे प्रभु। धन्यवाद करते सारी बातों में आदर महिमा जलाल आपको देते हुए प्रार्थना सामर्थ्य यीशु के नाम से मांग लेते हैं, सुने और ग्रहण करें। आमीन, आमीन और आमीन।